नमो नमः। सच्चिदानन्दरूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नुमः। एक प्रश्न लेते हैं। आ, मित्र ने पूछा है लेकिन गुरुजी मेरा तो दाएँ कान से सुनता है कि बार मृदंग और बंसी और एक बार कई बार मृदंग और बंसी और एक बार घुंघरू की आवाज़ भी आती थी, वो तो दस नाद में से नहीं है। और क्या सूरती चार तरह की नाद के बाद डायरेक्ट ही मृदंग या बंसी सुन सकती है? सुन सकती है। जो मुझे हुआ है और गुरुजी उत्तर में ये गुरुजी मुझे उसका जवाब देना, ऐसा आगे उसने लिखा है। तो चलो हम ये प्रश्न का ऐसे समझ लो जवाब देते हैं। तो पहले तो मैं ऐसे मुझे भाग्यशाली समझता हूँ कि आप मेरे पर श्रद्धा रख के ऐसी बातें पूछते हैं जो आपकी निजी हैं और आपको अंदर से एक विश्वास होता है कि गुरुजी मार्गदर्शन देंगे। तो चलो क्या होता है कि ये जो प्रश्न एकदम बहुत अच्छा है, उन्होंने बताया कि ये जो दस प्रकार का नाद है, तो भाई ये जो ऋषि मुनि थे उन्होंने सैंपल की तरह से ऐसे दस नाद बोले। ऐसे तो ग्यारह बारह तेरह वो बहुत नाद होते हैं, ऐसा समझ लो। तो इसलिए ये दस नाद में ऐसा मत सोचो, और आप इतने भाग्यशाली है कि आपको ये नाद सुनाई देते हैं। देखो कई लोग रहते कितने सालों तक ऐसे ध्यान करते रहते हैं, मगर कोई नाद का तो नाम ही निशान नहीं होता है। सुनो कभी कभी ऐसा समझ लो। और ऐसा नहीं कि वो लोग साधना कर रहे नाद नहीं सुनाई देगा तो साधना विफल हो जाती है, मगर ये जो नादानुसंधान है, नाद का जो अनुसंधान है, तो यदि नाद सुनाई देता है तो आप बहुत भाग्यशाली हैं और आपकी स्थिति बहुत ऊँची है। इसलिए मैं आपको प्रणाम करता हूँ, क्योंकि जो साधक है ना वो सिद्ध की ओर जा रहा है। जो साधक है आज समझ लो एक सामान्य साधक है, पर धीरे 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 साधना करेगा और फिर ऐसे मुझे पूछेगा, फिर दूसरे को पूछेगा, फिर जवाब तो मिलेगा। ऐसा यदि मैंने जवाब नहीं दिया तो दूसरा और कोई जवाब देगा, यदि कोई और ने जवाब नहीं देगा और यदि आप ध्यान करते रहे ऐसे तो अंदर से जवाब प्रकट होगा। तो चलो ये जो है तो प्रश्न का प्रश्न देखते हैं और उसका जवाब देते हैं। लेकिन गुरुजी मेरे तो दाएँ कान से सुनाई सुनाता है कि कई बार मृदुंग। देखो अभी कान का ऐसा मत सोचो। देखो क्या होता है मालूम है कि देखो, दाएँ से सुनो या ऐसे समझ if you listen from right और left it doesn't make any difference. यदि आपने बहुत सी वीडियो आती है उसमें बोलता है कि नाद इस कान से सुनना होता है, समझ लो, मगर नाद सुनाई देता है वो बहुत अच्छा है, पहली बात है। ऐसा तो मैंने नहीं पढ़ा है या मेरा अनुभव नहीं है और मैंने कि यदि लेफ्ट से सुनेंगे तो ज़्यादा फायदा और राइट से सुनेंगे तो ज़्यादा फायदा और कम फायदा, ऐसा नहीं रहता है। साधना में नाद सुनाई देता तो सुनने वाला कौन होता है? मन होता है। देखो, और मन जो रहता है, अभी वो ऐसे कपिल भगवान ने एक दर्शन लिखा है, उसको सांख्य दर्शन बोलते हैं। उन्होंने लिखा है उभयात्मक मनः। देखो, अभी मैं जो बोल रहा हूँ ना, तो आप सुनते हैं, कोई भी कान से सुनते हैं, चलो एक कान को बंद कर देंगे तो दूसरे कान से सुनेंगे, दूसरे सुनेंगे जरूर। ऐसा जैसे ईयरफोन लगाते हैं ना, तो ईयरफोन में एक ईयर, ईयर का जो भाग निकाल देते हैं दूसरे ईयर से सुनाई देता है। मगर आप सो गए तो किससे सुनाई देता है बताइए? तो नहीं सुनाई देता है। उसका मतलब कि मन सुनता है। देखो, mind is listening to the instrument of ear. ये जो मन है वो कान के माध्यम से सुनता है, तो मन सुनता है, ऐसे ही पकड़ लेते हैं। अभी आता है कि बार, कई बार मृदंग और बंसी। देखो अभी ये जो है मृदंग बंसी, ये जो नाद सुनाई देते हैं वो बहुत अच्छा है। और सुन, जैसे ही नाद सुनाई देते उसका कोई परिणाम होता है। तो आप इस जन्म के नहीं, बहुत जन्म के साधक है, और जो साधक है उसी को नाद सुनाई देता है, तो अच्छी बात है। और इसमें लिखा है कि घुंघरू की आवाज सुनाई देते हैं। देखो वो और दस में नहीं है तो मत समझो कि दस ही समाप्त होता है। हरि अनंत हरि कथा अनंत, विविध बहुत नाद है, मैं लिखेंगे तो कितना लिस्ट हो जाएगा। तो ऋषि मुनि चुन चुन के दस निकाले, ऐसा समझ लो। इसलिए आपको नाद सुनाई देता है, बहुत अच्छी बात है। और आप ध्यान करते रहिए, आपकी बहुत प्रगति होगा। और गुरुजी उसमें लिखा है कि मृदंग और बंसी सुन सकती है। अरे देखो, कभी-कभी क्या होता है कि जैसे मैं ऐसे वीडियो में ऐसे बताया था कि लास्ट जो होता है मेघनाद होता है, लास्ट होता है, तो वो ऐसे मत समझो कि लास्ट होता है, वो तो ऋषि मुनियों ने बताया और मैंने बताया। आपका अनुभव के आधार से हमको चलना है। तो आप ध्यान करते हो, वो पहली उत्तम स्थिति है। चलो मैं आपको तीन आपकी अच्छी स्थिति बताते हूँ। आप ध्यान करते हो अच्छी बात है। दूसरा, आपको नाद सुनाई देता है, वो बहुत अच्छी बात है। और आपको प्रश्न भी उठता है, आपने मुझे प्रश्न लिखा तो प्रश्न किसको उठता है भाई? तो प्रश्न होता है वो बुद्धि में प्रकट होता है। तो प्रश्नोपनिषद होता है किम प्रेषितम मनः। तो चलो मैंने, मुझे लगता है कि आप साधना करते रहिए, और कभी आगे पीछे कोई भी नाद सुनाई दे उसके बारे में ज़्यादा मत सोचिए और आप धीरे धीरे आत्म साक्षात्कार की ओर आगे बढ़िए। टू रियलाइज दैट अहम ब्रह्मास्मि, मैं ब्रह्म हूँ, मैं दिव्य आत्मा हूँ, तब तक आपको पहुंचना है। You have to realise up to that state. तत्वमसि जो लास्ट उपदेश है वेदों में, लास्ट उपदेश है, कीड़ी मातू नानो लागो हाथी मातू मोटो क्यों, उसको मतलब समभाव दृष्टि आप में आ जाए। ऐसा चलो मैं आशीर्वाद देता हूँ। जब मैं आशीर्वाद देता हूँ तो ऐसे मत समझो कि आशीर्वाद देने वाला मैं कौन हूँ। हो सकते हैं कि मेरी स्थिति से आपकी स्थिति भी सुनने वाले की अच्छी हो सकती हो। ऐसा मत समझो कि मैं कोई सिद्ध हो गया हूँ। मैं तो सिर्फ यही, जब मैं ये काम कर रहा हूँ, जब मैं लेक्चर दे रहा हूँ, वीडियो बना रहा हूँ, तो समझता हूँ कि जो सुनने वाले हैं उनके माता-पिता है, उनके गुरुजन हैं, वो अभी है या नहीं भी है, तो उनकी ओर से आशीर्वाद देना देता हूँ, उनकी ओर से आशीर्वाद देता हूँ, आपका शुभ हो, आपका कल्याण हो, आपका मंगल हो। मैं आशीर्वाद देने वाला कौन और मेरी क्या ऐसी समझ लो कि चलो मैं आपको सबको आशीर्वाद दूं, सब एक बोलता हूं आपसे, और आपके गुरुजनों है, आपके जो इष्ट है, उनसे आशीर्वाद मिल रहा है। ऐसा बहुत लोगों ने मुझे बताया कि गुरुजी आप बोलते हैं आपका शुभ हो, कल्याण हो, मंगल हो, तो हमारा होता है, तो होता है मीन्स आपकी श्रद्धा से परिणाम आता है। जितनी जित-, ज्यादा श्रद्धा इतना ज्यादा परिणाम। तो चलो आपकी श्रद्धा को मैं नमस्कार करता हूँ, बारंबार नमस्कार करता हूँ जो आपकी श्रद्धा है। तो श्रद्धावान लभते ज्ञान ज्ञानम, जिसके पास श्रद्धा है उसी को ज्ञान मिलता है। आपका शुभ हो, आपका कल्याण हो, आपका मंगल हो। मेरे साथ बोलिए, आनंद में रहो, मौज में रहो, हर हाल में खुश रहो, enjoy every moment of the life. ओम नमः।